बहु बनी मास्टर शेफ। दिल्ली शहर में ऐश्वर्या नाम की एक लड़की अपने माता पिता सुनंदा और कैलाश के साथ रहती थी। ऐश्वर्या को खाना बनाने का बहुत शौक था। काफी समय से उसके माता पिता उसके लिए एक अच्छा रिश्ता ढूंढ रहे थे। तभी उन्हें एक अच्छे लड़के का रिश्ता मिला। लड़के की मां मालिनी एक अच्छी और संस्कारी लड़की ढूंढ रही थी। एक दिन लड़के वाले ऐश्वर्या को देखने घर आते हैं। बहन जी, जरा अपने बेटी को तो बुलाइए, घर का कामकाज तो सब आता है ना आपकी लड़की को। हाँ बहन जी, मेरी बेटी को घर का सारा काम आता है और खाना तो इतना अच्छा बनाती है कि बस पूछो ही मत। खाना बनाने की बहुत ही शौकीन है और साथ ही साथ खिलाने की भी। वो आपके लिए स्पेशल व्यंजन बना रही है, बस आती ही होगी। तभी ऐश्वर्या प्लेट में ढेर सारे पकवान बनाकर लेकर आई। खाने में से बहुत अच्छी खुशबू आ रही थी। खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है, लगता है खाना स्वादिष्ट बना होगा। जी, ये सब मैंने आपके लिए बनाया है, खाइए और खाकर मुझे नंबर दीजिए।
जी, नंबर है double nine double zero double one five zero.
<laughs> जी, मैंने फोन नंबर नहीं, मैंने जो खाना बनाया है मैं उसके नंबर मांग रही थी। आप मुझे टेन में से कितने मार्क्स देंगे?
ओ अच्छा।
ऐश्वर्या के हाथ का बना खाना खाकर जया उसे अपने घर की बहू बनाने का निश्चय कर लेती है। कुछ दिनों बाद ऐश्वर्या और अभिषेक की शादी हो गई। शादी के अगले दिन से ही ऐश्वर्या सभी को नई नई डिश बनाकर खिलाने लगी और सबका दिल जीत लिया। मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था मुझे इतनी अच्छी बहू मिलेगी जो इतना स्वादिष्ट और लाजवाब खाना बनाती हो। तुम तो पूरी साक्षात अन्नपूर्णा हो।
माँ, आपने सही कहा। ऑफिस में मेरे दोस्त भी ऐश्वर्या के हाथ के बने खाने की बहुत तारीफ करते हैं।
कुछ दिन यूं ही बीत जाते हैं और ऐश्वर्या के हाथ का बना खाना पूरे मोहल्ले में मशहूर होने लगा। कोई न कोई उसके घर किसी न किसी बहाने से मिलने आता और उसके हाथ का खाना खाकर जरूर जाता। ये सब देखकर ऐश्वर्या की सास जया को मन ही मन बुरा लगने लगा। ऐश्वर्या के हाथ का बना खाना खाकर आस पड़ोस में रहने वाले सभी लोग तारीफ करने लगे, जिसे सुनकर जया के मन में अपनी बहू के लिए द्वेष भावना उत्पन्न होने लगी।
ऐसे ही एक दिन अभिषेक टीवी देख रहा था, तभी टीवी पर मास्टर शेफ कंपटीशन का ऐड आ रहा था। ये देख अभिषेक ऐश्वर्या को जोर जोर से आवाज देने लगा।
अरे ऐस, जल्दी यहाँ आओ, जल्दी आओ ना, तुम बहुत ही जल्द फेमस हो सकती हो, तुम्हें बहुत बड़ा चांस मिलने वाला है।
ओह, क्या हुआ? क्यों आसमान सिर पर उठा रखा है? आ रही हूँ। हाँ अब बोलो, क्यों बुलाया आपने?
अरे वहां देखो, टीवी पर मास्टर शेफ कंपटीशन शुरू होने वाला है, तुम क्यों नहीं इस कंपटीशन में हिस्सा ले लेती? मुझे पूरा भरोसा है कि तुम ही जीतोगी।
अच्छा, कंपटीशन कब है? मैं अभी से तैयारी करना शुरू कर देती हूँ। मैं इस कंपटीशन में जरूर हिस्सा लूंगी।
मैं चाहता हूँ कि तुम इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करो। मैं तुम्हारा ऑनलाइन फॉर्म अभी सबमिट कर देता हूँ।
ठीक है जी, मैं ये खुशखबरी माँ जी को सुनाकर आती हूँ। खुशी खुशी ऐश्वर्या अपनी सास के कमरे में गई और उन्हें सारी बात बताई। ये सब सुनते ही जया गुस्से से तिलमिला गई। तुम कहीं नहीं जाओगी, तुम इस घर की बहू हो, तुम्हारा काम है घर में खाना बनाने का, ना कि पूरे जमाने को दिखाने का, समझी? लेकिन माँ जी, मैं क्यों नहीं जा सकती? जितना बोला गया है उतना ही सुनाकर, ज्यादा मुंह खोलने की जरूरत नहीं है। आप ऐसा क्यों बोल रही हो? आखिर मेरे भी कुछ सपने हैं, मेरे भी कुछ अरमान हैं, मेरा भी हक है कि मैं अपने पैरों पर खड़ी हो सकूं। मैंने एक बार कह दिया, तुझे समझ नहीं आता? मैं भी देखती हूँ तू कैसे जाती है इस कंपटीशन में। दरवाजे के पास खड़ा अभिषेक उन दोनों की सारी बातें सुन लिया और अपनी माँ जया को समझाने की बहुत कोशिश किया, लेकिन जया अपनी बात से टस से मस नहीं हुई। वहीं ऐश्वर्या अपनी सास की बात सुनकर दुखी हो गई, लेकिन अभिषेक ने अपनी पत्नी का साथ दिया और अपनी माँ को बिना बताए ऐश्वर्या को कंपटीशन में हिस्सा लेने भेज दिया। फिर उसका शो टीवी पर टेलीकास्ट होता है, जिसमें वो काफी सारे डिशेस बनाकर जजेस के सामने पेश करती है।
It's so yummy, आपके हाथों में तो जादू है, जादू। मैंने इससे पहले इतना बढ़िया खाना कभी नहीं खाया। यस, बहुत ही टेस्टी खाना बनाया है आपने, yummy।
Thank you so much sir. Aishwarya को टीवी पर देखकर जया का गुस्सा और बढ़ गया। आस पड़ोस के सभी लोग ऐश्वर्या का शो देखने लगे और ऐश्वर्या की तारीफ करने लगे। ये सब देखकर जया और भी ज्यादा गुस्से से आग बबूला हो उठी। वहीं दूसरी ओर ऐश्वर्या का मास्टर शेफ का ग्रैंड फिनाले शुरू हो चुका था।
दोस्तों, आज है आपका ग्रैंड फिनाले। आप सब ये जानना चाहते होंगे कि आज का विनर कौन होगा, तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज का लास्ट और फाइनल राउंड।
ऐश्वर्या अपनी पूरी मेहनत और लगन से तरह तरह के व्यंजन बनाने लगी। वहीं जया टीवी पर ये सब देख देख कर मन ही मन जलने लगी। थोड़ी देर बाद कंपटीशन समाप्त हो गया और जजेस विनर का नाम अनाउंस करते हैं।
तो दोस्तों, मास्टर शेफ के विनर का नाम सुनने के लिए आप सभी बेताब हो रहे होंगे। चलिए हम उनका नाम बता ही देते हैं। तो दो हज़ार इक्कीस की मास्टर शेफ का नाम है मिसेस ऐश्वर्या।
ओह my God, मुझे तो बिलीव ही नहीं हो रहा।
ऐश्वर्या जी, आप ही हैं मास्टर शेफ कंपटीशन की विनर। आइए स्टेज पर आकर अपनी ट्रॉफी लीजिए और कुछ शब्द कहिए।
ऐश्वर्या स्टेज पर आकर ट्रॉफी लेती है। जी, मैं बस इतना ही कहना चाहती हूँ, जिन्होंने मुझे इतना सपोर्ट किया और यहाँ तक भेजा वो कोई और नहीं, वो मेरी सासू माँ है। अगर उनका आशीर्वाद ना होता तो मैं कभी मास्टर शेफ की ट्रॉफी नहीं जीत पाती। वो मेरे लिए बहुत ही खास है। मैं अपनी सासू माँ का धन्यवाद करना चाहती हूँ। सासू माँ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। टीवी पर अपनी बहू की बातों को सुनकर जया की आंखों में आंसू आ गए और उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। कुछ देर बाद ट्रॉफी लेकर ऐश्वर्या जब घर वापस लौटी तो जया ने दरवाजे पर आरती की थाल लेकर उसका स्वागत किया। अरे बहू, तुमने तो मेरा नाम भी रोशन कर दिया। आज मुझे एहसास हुआ कि तुम कितनी अच्छी हो। मुझे माफ कर देना, मैंने तेरे साथ बहुत गलत व्यवहार किया। माँ जी, ये आप क्या कह रही हैं और माफी किस बात की मांग रही हैं? मुझे तो बस आपका आशीर्वाद चाहिए।
अरे सास बहू का इमोशन सीन खत्म हो चुका हो तो चलो एक साथ सेल्फी लेते हैं।
फिर शाम को ऐश्वर्या की ट्रॉफी जीतने की खुशी में ऐश्वर्या के ससुराल वाले घर पर एक पार्टी रखते हैं, जिसमें शहर के नामी लोग भी उस पार्टी में शामिल होते हैं और ऐश्वर्या को बधाई देते हैं और उसकी खूब तारीफ करते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसी लगी आपको ये कहानी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। कहानी पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और यदि ऐसी ही और मज़ेदार Kahaniya देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल अमन टीवी को नीचे लाल बटन दबाकर अभी सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।